हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक करें, जैसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। बाल विकास की निम्न में से किस अवस्था में बालकों का आकर्षण विषमलिंगी के प्रति अधिक हो जाता है? ए है शैशवावस्था, बी है बाल्यावस्था, सी है किशोरावस्था, डी है प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि बालक विकास की निम्न में से किस अवस्था में बालकों का आकर्षण है जो कि विषमलिंगियों के प्रति अधिक हो जाता है, या क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बात करती है किशोरावस्था में बालकों का आकर्षण विषमलिंगियों के अधिक प्रति हो जाता है, तो आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाल विकास को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला कारक है। ए है यौन शिक्षा, बी है सुंदर विद्यालय भवन, सी है खेलकूद का मैदान, डी है बुद्धि परीक्षण। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि बाल विकास को सबसे सर्वाधिक या सबसे अधिक प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो उसकी बात करते हैं खेलकूद का मैदान बाल विकास को सबसे अधिक प्रभावित करने वाला कारक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में। मनोवैज्ञानिकों ने बाल विकास की किस अवस्था को समूह की आयु कहा है? ए है शैशवावस्था, बी है बाल्यावस्था, सी है किशोरावस्था, डी है प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि मनोवैज्ञानिकों ने बाल विकास की किस अवस्था को समूह कहा है या माना है, ये क्वेश्चन पूछा रहा है। तो बात करते हैं बाल्यावस्था को समूह की आयु मनोवैज्ञानिकों द्वारा माना गया है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है। ए है माउंटेसरी विधि, बी है खेल विधि, डी है माफ कीजिए सी है किंडरगार्टन विधि, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि कौन सी है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो उसे बात करती है शैशवावस्था के लिए माउंटेसरी विधि, खेल विधि, किंडरगार्टन विधि सबसे ज्यादा उपयुक्त है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी, टिक कर देंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस मनोवैज्ञानिक ने बाल विकास का वैज्ञानिक विवेचन प्रस्तुत किया है? ए है थॉर्नडाइक, बी है पेवलोव, सी है पेस्टालॉजी, डी है वुडवर्थ। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि किस मनोवैज्ञानिक ने बाल विकास का वैज्ञानिक विवेचन प्रस्तुत किया है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो उसकी बात करते हैं बाल विकास का वैज्ञानिक विवेचन जो प्रस्तुत किया गया है पेस्टालॉजी के द्वारा प्रस्तुत किया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वैलेंटाइन के अनुसार सीखने का आदर्श काल है। ए है शैशवावस्था, बी है बाल्यावस्था, सी है किशोरावस्था, डी है प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि वैलेंटाइन के अनुसार सीखने का आदर्श काल क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बात करती है शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल माना गया है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस सिद्धांत के अनुसार बालक का गामक और भाषा संबंधी आदि का विकास होता है? ए है विकास क्रम का सिद्धांत, बी है विकास दिशा का सिद्धांत, सी है एकीकरण का सिद्धांत, डी है परस्पर संबंध का सिद्धांत। तो क्वेश्चन पूछा गया कि किस सिद्धांत के अनुसार बालक का गामक और भाषा संबंधी आदि का विकास होता है, क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे बात करती है विकास क्रम का सिद्धांत बालक का गामक और भाषा संबंधी आदि का विकास होता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता? ए आर्थिक स्थिति, बी है आयु एवं परिपक्वता, सी है पूर्व अनुभव, डी है अभिप्रेरणा। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता है, क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। तो बात करते हैं अधिगम जो सीखना होता है आयु एवं परिपक्वता पर भी निर्भर करता है और, और पूर्व अनुभव पर भी करता है और अभिप्रेरणा पर भी करता है। जो कि नहीं करता है वो है आर्थिक स्थिति पर। सीखने में आर्थिक स्थिति का कोई भी महत्व नहीं होता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक स्किनर ने अधिगम का कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया है? ए है क्रियात्मक अनुबंधन सिद्धांत, बी है अनुबंध क्रिया सिद्धांत, सी है आवश्यकता अनुक्रम सिद्धांत, डी है अंतर्दर्शी सिद्धांत। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक स्किनर ने अधिगम का कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो बात करते हैं आवश्यकता अनुक्रम सिद्धांत जो कि स्किनर द्वारा प्रस्तुत किया गया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ऐसा चिंतन जिसमें व्यक्ति अपने काल्पनिक विचारों एवं इच्छाओं की अभिव्यक्ति करता है कहलाता है। ए यथार्थवादी चिंतन, बी है स्वालीन चिंतन, सी आत्मक चिंतन, डी है अभिसारी चिंतन। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि ऐसा चिंतन जिसमें व्यक्ति अपने काल्पनिक विचारों एवं इच्छाओं की अभिव्यक्ति करता है तो क्या कहलाता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे बात करते हैं स्वालीन चिंतन ऐसा चिंतन होता है जिसमें व्यक्ति अपने काल्पनिक विचारों एवं इच्छाओं की अभिव्यक्ति करता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा बी, टिक कर देंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुछ मनोवैज्ञानिक चिंतन का कहते हैं। ए आंतरिक संभाषण, बी है आंतरिक वाद विवाद, सी है मानसिक द्वंद्व, डी है मानसिक मतभेद। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि कुछ मनोवैज्ञानिक चिंतन का क्या कहते हैं, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसे बात करते हैं, मनोवैज्ञानिक चिंतन है जो कि मानसिक द्वंद्व कहलाता है या कहते हैं। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखेंगे, प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। अधिगम में अभिप्रेरणा के महत्व को दिग्दर्शित करने वाला कथन यह कथन है। ए क्लासीमियर एवं गुडविन का, बी है थॉम्सन का, सी है क्रो एवं क्रो का, डी है फ्रेंडसन का। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि प्रेरणा छात्रों में रुचि उत्पन्न करने की कला है। अधिगम में अभिप्रेरणा के महत्व को दिग्दर्शित करने का ये करने वाला कथन है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसे बात करते हैं, कथन किसके द्वारा दिया है, कथन यह पूछा गया है। तो जैसे बात करेंगे यहाँ पे, यह कथन थॉम्सन के द्वारा दिया गया है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, व्यक्तिगत भेदों के मापन हेतु परीक्षण है। ए बुद्धि परीक्षण एवं तथा क्रम सूचक परिमाप, बी है व्यक्तिगत परीक्षण तथा अभिरुचि परीक्षण, सी है निर्धारण परीक्षण तथा अभिवृत्ति परीक्षण, डी है उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि व्यक्तिगत भेदों के मापन हेतु परीक्षण क्या है, यह क्वेश्चन पूछा गया। तो जैसे कि बात करते हैं, व्यक्तिगत भेदों के मापन हेतु परीक्षण के लिए बुद्धि परीक्षण तथा क्रम सूचक परिमाप और व्यक्तित्व परीक्षण तथा अभिरुचि परीक्षण, निर्धारण परीक्षण तथा अभिवृत्ति परीक्षण। तो इसका कोई आंसर करेक्ट होना चाहिए यहाँ पे डी, उपयुक्त सभी, आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रभावशाली बालक की लब्धि आईक्यू होती है। ए है 120 से 130, बी है 130 से 140, सी है 140 से अधिक, डी है 120 से अधिक। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि प्रभावशाली बालक की बुद्धि लब्धि या आईक्यू कितनी होती है, यह क्वेश्चन में पूछा गया। तो उसे बात करेंगे, 140 से अधिक प्रभावशाली बालक की बुद्धि लब्धि मानी गई है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। प्रोफेसर गिलफोर्ड के बुद्धि के त्रियामी सिद्धांत का अन्य नाम है। ए है प्रतिदर्शी सिद्धांत, बी है एक तत्व सिद्धांत, सी है त्रिखंड सिद्धांत, डी है बुद्धि संरचना सिद्धांत। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि प्रोफेसर गिलफोर्ड के बुद्धि त्रियामी सिद्धांत का नाम क्या है, ये पूछा गया, अन्य नाम क्या है। तो इसके बात करते हैं, बुद्धि संरचना सिद्धांत प्रोफेसर गिलफोर्ड के त्रियामी सिद्धांत का अन्य नाम है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अनुसार शिक्षक हेतु प्रति सप्ताह कार्य घंटे निर्धारित हैं। ए है तीस घंटे, बी है छत्तीस घंटे, सी है पैंतालीस घंटे, डी है अड़तालीस घंटे। तो क्वेश्चन पूछा गया राइट टू एजुकेशन अधिनियम के द्वारा या अनुसार प्रत्येक शिक्षक के या प्रति सप्ताह कार्य को कितने घंटों में निर्धारित किया गया है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। उसके बात करती है यह अड़तालीस घंटे में निर्धारित किया गया है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, छात्रों के समायोजन हेतु विद्यालय में अध्यापक को निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए? ए छात्रों के साथ सहनवादी पूर्वक व्यवहार करना, बी है बालकों में संवेगात्मक स्थिरता लाने का प्रयास करना, सी है व्यक्तिगत शिक्षण की व्यवस्था करना, डी है छात्रों को कठोर दंड देकर कार्य करवाना। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि छात्रों के समायोजन हेतु विद्यालय में अध्यापक को निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए। क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। क्वेश्चन को पहले की पी के रूप में पढ़ेंगे, फिर उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। तो उसके बात करते हैं छात्रों को कठोर दंड देकर उनसे कार्य करवाना, यह कार्य हमें नहीं करना चाहिए शिक्षक के अकॉर्डिंग। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मूल्यांकन से संबंधित कथन है। ए है मूल्यांकन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, बी है छात्रों के व्यवहार संबंधी सामग्री एकत्रित करने का साधन है, सी है शिक्षा के उद्देश्यों से घनिष्ठ घनिष्ठ संबंध है, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि मूल्यांकन से संबंधित कथन क्या है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो उसे बात करेंगे, मूल्यांकन से संबंधित कथन है जो कि मूल्यांकन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, छात्रों के व्यवहार संबंधी सामग्री एकत्रित करने का साधन है, शिक्षा के उद्देश्यों से घनिष्ठ संबंध है। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट होना चाहिए डी उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष में शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों की या शिक्षार्थियों की मनः स्थिति का निर्माण कब किया जाना लाभदायक है? ए अध्यापन प्रारंभ करने से पूर्व, बी अध्यापन समाप्ति पर, सी मूल्यांकन के समय, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि कक्षा कक्ष में शिक्षक द्वारा शिक्षार्थियों की मन स्थिति का निर्माण कब किया जाना लाभदायक है या लाभदायक माना जाएगा। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझ सकते हैं। जैसे बात करेंगे, अध्यापन प्रारंभ करने से पूर्व कक्षा कक्ष में शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों की मनस्थिति का निर्माण किया जाना लाभदायक होगा। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष में शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं में छात्रों को सक्रिय रूप से शामिल करने का तरीका है। ए है प्रश्न परिप्रश्न पूछना, बी है बीच बीच में छात्रों से पाठ्य विषय पर अपने विचार प्रकट करने को कहना, सी है पाठ्य विषय से संबंधित व्यवहारिक उदाहरण स्वयं प्रस्तुत करना और छात्रों को भी इस हेतु प्रोत्साहित करना, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कक्षा कक्ष में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में छात्रों को सक्रिय रूप से शामिल करने का कौन सा सही है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो बात करते हैं कक्षा कक्ष शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में छात्रों को सक्रिय शामिल करने के लिए प्रश्न पूछना, प्रश्न पूछना और बीच बीच में छात्रों को पाठ्य विषय पर अपने विचार प्रकट करने के लिए कहना, विषय से संबंधित व्यवहारिक उदाहरण प्रस्तुत करना और छात्रों को लिए इसलिए इस समय प्रोत्साहित करने के लिए कहना। तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा इसका होने वाला है यहाँ पे डी, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में शेयर करें दोस्तों के साथ में। एक शिक्षक विद्यार्थियों से कह रहा है कि वे अपना गृह कार्य दिखाएं, फ्लैंडर्स के अनुसार आप इस व्यवहार को क्या मानेंगे? ए आदेश देना, बी है निर्देश देना, सी है निवेदन करना, डी है समझाइश करना। तो क्वेश्चन पूछा गया कि एक शिक्षक के एक शिक्षक है जो कि विद्यार्थियों से कह रहा है कि वे अपना गृह कार्य दिखाएं, तो फ्लैंडर्स हैं जो कि बने हुए हैं, तो उनके द्वारा इस व्यवहार को क्या कहेंगे या क्या मानेंगे, ये क्वेश्चन पूछा रहा है। तो बात करती है यह है कि निर्देश देना माना जाएगा, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। परीक्षा प्रतिमान में विद्यार्थी निम्न के अलावा से सभी कार्य करते हैं। ए शिक्षक को उत्तर बताने हेतु उस पर आश्रित रहते हैं, बी शिक्षक से हाँ या ना में जवाब मिलने वाले प्रश्न पूछते हैं। सी आंसर देखेंगे। और सी है प्रश्नों के रूप में समस्या से संबंधित परिकल्पना का निर्माण करते हैं, डी है अपनी परिकल्पना का परीक्षण करते हैं। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन पूछा गया कि प्रपक्षा प्रतिमान में विद्यार्थी निम्न के अलावा से सभी कार्य करते हैं। तो क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है। ये क्वेश्चन क्वेश्चन को पहले समझेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे कि इसके अलावा बाकी से सभी कार्य करते हैं। मतलब यहाँ पे तीन ऑप्शन फॉलो कर रहे हैं इसे और एक ऑप्शन फॉलो नहीं कर रहा है। तो उसके इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट होना चाहिए शिक्षक को उत्तर बताने हेतु उस पर आश्रित रहना। यहाँ पे बच्चों को टीचर पे आश्रित नहीं रहना है, हमें वहां पे टीचरों बच्चों को कक्षा कक्ष में सक्रिय करना है और लोकतांत्रिक माहौल क्लास में इन्वायरमेंट करना है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
संवेगों के तूफान एवं परेशानी का काल विकास किसकी कौन सी अवस्था कही जाती है? ए है किशोरावस्था, बी है शैशवावस्था, सी है बाल्यावस्था, डी है प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि संवेगों के तूफान एवं परेशानी का काल या परेशानी का काल विकास की कौन सी अवस्था कही जाती है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो बात करती है किशोरावस्था संवेगों के तूफान एवं परेशानी का काल विकास की अवस्था मानी गई है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उच्च बौद्धिक विकास किस प्रकार के बालक से संबंधित है? ए है प्रतिभाशाली, बी है जड़ बुद्धि बालक, सी है औसत बालक, डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि उच्च बौद्धिक विकास किस प्रकार के बालक से संबंधित है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो बात करते हैं यहाँ पे उच्च बौद्धिक बालक या विकास प्रतिभाशाली बालक से संबंधित है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जो छात्र अच्छी तरह तब सीखता है जब उसे दिया जाए। ए है नगण्य पुनर्बलन, बी है ऋणात्मक पुनर्बलन, सी है धनात्मक पुनर्बलन, डी है सक्रियात्मक पुनर्बलन। तो क्वेश्चन पूछा गया कि कोई छात्र अच्छी तरह तब सीखता है जब उसे दिया जाए, किस प्रकार का पुनर्बलन दिया जाए, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बात करेंगे सक्रियात्मक पुनर्बलन दिया जाएगा तो छात्र अच्छी तरह से सीख पाएगा, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करें, जैसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखेंगे, किस स्तर की शिक्षा की समस्याएं अधिक महत्वपूर्ण और जटिल हैं? ए है माध्यमिक स्तर की शिक्षा, बी है उच्च स्तर की शिक्षा, सी है प्राइमरी स्तर की शिक्षा, डी है उच्च माध्यमिक स्तर की शिक्षा। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि किस स्तर की शिक्षा की समस्याएं अधिक महत्वपूर्ण और जटिल मानी गई है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो उसके बात करते हैं प्राइमरी स्तर की शिक्षा समस्याएं और महत्वपूर्ण या जटिल मानी गई है, तो आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्याजे के अनुसार बच्चा अमूर्त स्तर पर चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान किस अवस्था में करने लगता है? ए है पूर्व सक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष, बी है मूर्त सक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष, सी है औपचारिक सक्रिय अवस्था ग्यारह वर्ष से सोलह वर्ष, डी है संवेदी पेशी अवस्था जीरो से दो वर्ष। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि प्याजे के अनुसार बच्चा अमूर्त चिंत अमूर्त पर अमूर्त स्तर पर चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान किस अवस्था में करने लगता है, यह क्वेश्चन में पूछा गया। तो उसे बात करते हैं औपचारिक सक्रिय अवस्था ग्यारह वर्ष से सोलह वर्ष का बच्चा अमूर्त स्तर पर चिंतन करने या बौद्धिक क्रिया करने, समस्या समाधान करने लगता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में निम्नलिखित में से किस सुधार को सुझाया गया है? ए है खाली पुस्तक परीक्षा, बी है सतत निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन, सी है सामूहिक कार्य मूल्यांकन, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में निम्न किस सुधार को सुझाया गया है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे बात करते हैं खाली पुस्तक परीक्षा, सतत निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन, सामूहिक कार्य मूल्यांकन, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में सुधार किया गया है, सुझाव दिया गया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है ए है नवीन ज्ञान की खोज, बी है शैक्षिक परिस्थितियों के व्यवहार विज्ञान का विकास, सी है विद्यालय तथा कक्षा की बहुत शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार लाना, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसे बात करते हैं क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य विद्यालय तथा कक्षा कक्ष की शैक्षिक क्रिया प्रणाली में सुधार लाना। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पहले क्वेश्चन देखते हैं फिर ऑप्शन देखेंगे। एक खिलाड़ी, माफ कीजिए, एक क्रिकेट खिलाड़ी अपनी गेंदबाजी के कौशल को विकसित कर लेता है किंतु यह उसके बल्लेबाजी के कौशल को प्रभावित नहीं करता है, इसे कहते हैं। ऑप्शन देखते हैं, ए विधेयात्मक प्रशिक्षण अंतरण, बी है निषेधात्मक प्रशिक्षण अंतरण, सी है शून्य प्रशिक्षण अंतरण, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन एक बार और समझें। क्वेश्चन पूछा कि एक खिलाड़ी है जो कि अपनी गेंदबाजी के कौशल को तो विकसित कर लेता है लेकिन उसके बल्लेबाजी कौशल को प्रभावित नहीं करता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे बात करेंगे यह परीक्षण या प्रशिक्षण प्रशिक्षण हो जाएगा शून्य प्रशिक्षण अंतरण। तो इसका हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा सी, टिक कर देंगे यहाँ पे। तो दोस्तों सेशन हमारा यही भी समाप्त होता है। वीडियो को शेयर करें, जैसे ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।